बदरपुर नाम का एक गाउं था, उस गाउं में हीरा नाम का एक कसाई रहता था, वो दूसरे गाउं से सस्ते में बकरे खरीद कर लाता था और उन्हें काट कर उनका मांस गाउं वालों को बेचा करता था, गाउं के सभी लोग उससे रोज बकरे का ताजा मांस खरीदने आत ये तो बहुत ही सुन्दर है मा, क्या मैं उस पक्री के बच्चे को छू सकता हूँ? हाँ हाँ क्यों नहीं, मैंने इसे कल ही खरीदा है, इसे खिला पिला कर अट्टा कट्टा बना जूँगा, फिर इसे काट कर इसका मास बेच कर खूब पैसे कमाऊंगा बाबा, इसे मारना मत, देखो न, ये कितना मासूम है, और कितना प्यारा भी, देखो न, ये मेरे साथ खेल रहा है, क्या मैं इसे अपने साथ रख सकता हूँ? क्या सोच रहे हो जी, अपने बच्चे के लिए थोड़ा नुकसान नहीं उठा सकते क्या, उसे देखो वो कितना खुश है उसके साथ? हीरा अपने बच्चे की खुशी के लिए हाँ बोल देता है, जगन ये सुनकर बहुत खुश हो जाता है, और बकरी के बच्चे को अपने साथ घर ले जाता है, उसने उसका नाम शेरा रखा, शेरा के साथ वो दिन भर खेलता, जो खुद खाता उसे भी खिलाता, जगन को मी के लिए नहीं मैं तु अपने शेरा के लिए मांग रहा हूं देखो न ये कितने स्वाद से बोटियों को चबा चबा कर खा रहा है किलाने दोना भागवान देखो न शेरा भी तो कितने मजे से खाए जा रहा है देख न तुम एक दिन ये चोटा सा बच्चा मीट खा खा कर बाबा की बात सुनकर बहुत खुश होता है और उसे जल्दी बढ़ा और हट्टा-कट्टा बनाने के लिए रोज सुबह शाम मीट खिलाता कुछी महीनों में शेरा बहुत बढ़ा तो होई गया पर शेरा के मुह मांस लगने से वो बहुत खुंखार और खतरनाक भी हो गया थ शेरा रोज आधी रात को बाहर निकलता और गाउं के छोटे बच्चों को अपने मुह में दबा कर उन्हें जंगल ले जाता और उन्हें मार कर खा जाता कई दिनों तक ऐसा ही चलता रहा सभी लोग चारों तरफ फैल जाओ और छिपकर नजर रखो आखिर ये सब काउन कर रहा है काउन हमारे बच्चों को चोरी करके ले जाता है चलो भाईयो चल्दी करो और हाँ तो याहट ना हो जरासी भी आज हम उस चोर को पकड़ कर ही रहेंगे और कायब हुए बच्चों के बारे में भी पूछेंगे उससे हाँ सभी गाउवाले छिप जाते हैं थोड़ी देर में वहां शेरा आता है और जगु के घर में घुसकर उसका चार महीने का बच्चा उठा कर ले जाता है अरे ये तो हीरा के बेटे जगन का बकरा है इतने दिन से यही हमारे बच्चों को उठा कर ले जा रहा था अब देख क्या रहे हो उसका पीछा करो जल्दी वो जगु के बच्चे को उठा कर ले गया है गाउं के सभी लोग शेरा का पीछा करते करते जंगल तक पहुंच जाते हैं और उसे डंडे से मार कर भगा देते हैं जगु के बच्चे की जान तो बच जाती है पर वो सभी लोग गुस्से में अपने हाथों में मशाल पकड़ कर हीरा के घर जाते हैं और उसके घर में आग लगा देते हैं उस आग में हीरा उसकी पत्नी और जगन चल कर मर जाते हैं पर शेरा अपनी जान बचा कर भाग जाता है शेरा भूखा प्यासा जंग देख मैं तेरा दोस्त जगन हूँ, अब मैं तेरे साथ हूँ, मुझे पता है तु बहुत भूखा है, कई दिनों से कुछ नहीं खाया, अरे खाता भी कैसे, मैं तो तेरे पास था नहीं, मैं तो मर गया था, अब मैं तुझे भूखा नहीं रहने दूंगा, मुझे सब पता है कि तुझे इंसानी मास बहुत पसंद है हम तोनों मिलकर इंसान का शिकार करेंगे फिर तुम उसे बेट पर कर खाना भूत शेरा की पीट पर बैठता है और गाउं के नस्दीक पहुँच जाता है भूत शेरा को जंगल वापस ले जाता है और उसे वहीं रुकने को बोलता है तभी शेरा जोर से मै मै करने लगता है शान थोजा शेरा शोर नहीं करना बिलकुल भी तुम्हारा शोर सुनकर कोई भी जंगली जानवर तुम्हें खा सकता है मुझे पता है, तुम बहुत भूखे हो, कई दिनों से कुछ नहीं खाया, मैं बस अभी जाता हूँ, और शिकार लेकर अभी वापस आता हूँ भूद को शेरा के अलावा कोई नहीं देख सकता था, भूद गाओं में खुज जाता है और सोचने लगता है भूद बच्चों के नजदीक जाता है और उनके सामने शरत को उपर उठा लेता है, किसी भी बच्चे को भूद नहीं दिखता, उन्हें सिर्फ शरत हवा में लटका दिखता है सभी बहुत डर जाते हैं और भूद भूद बोल कर शरत को अकेला छोड़ कर भाग जाते है अरे, तुम सब मुझे अकेला छोड़ कर कहा जा रहे हो? मुझे नीचे उतारो, कोई मुझे बचाओ, इस भूद से मुझे बचाओ, मा, मा बचाओ शरत का मुँ दबा कर भूत उसे उठा कर जंगल ले जाता है और शेरा के सामने फेग देता है ले शेरा तेरा शिकार अब तु इसे खा कर अपनी भूख मिटा ये ये आवाज किसकी है कौन है यहाँ तुम दिखाई क्यों नहीं दे रहे शरत भागने की कोशिश करता है तभी शेरा उसके पीछे पीठ में अपनी सेंग खुसा देता है शरत दर्द से तडब तडब कर मर जाता है आज शेरा का पेट शरत को खा कर भर गया पर अगले दिन शेरा भूत को उकसाता है इंसान को लाने के लिए तू मुछे धक्का मार रहा है ताकि मैं तेरे पेट खरने के लिए इंसान लाओ सही कहा न मैंने शेरा अपना सिर छीलाने लगता है ठीक है मैं आज तेरे लिए एक नहीं बलकि तू इनसान लाओंगा बूट, मेरे गाव में भूट है हाँ, मेरे बेटे ने मुझे बताया था कि गाव में भूट है और वही शरत को खा गया ए कौन है, जो हमें इस तरहे खीचे जा रहा है अरे छोड़, छोड़ मुझे और मेरी पतनी को बाते बनाना छोड़ो और उधर देखो सुन्दर और उसकी पतनी को भूट ने उल्टा लटका दिया है अब वोने खीच कर ले जा रहा है बचाओ, बचाओ, बचाओ कोई बचाओ हमें तब ही किश्वन भागता हुआ आता है और दोनों के हाथ पकड़ लेता है बूत तांत्रिक का नाम सुनते ही भाग जाता है पर भूत के हाथ से शिकार छूट जाने पर उसे बहुत गुस्सा आता है वो फिर से गाओं में जाने की सोचता है कि तभी उसके सामने उसके माँ बाबा की आत्मा अखड़ी होती है बस कर बेटा, ये खून खराबब बन कर एक मामूली से बकरे को तुने मांस खिला खिला कर खुंखार बना दिया और अब तू से इनसान पकड़ पकड़ कर खिला रहा है अगर तू चाहता है कि तुझे अगले जनम में एक अच्छे इनसान का जन मिले तो बेटा ये सब छोड़ दे मुझे सब पता है, तुम दोनों मुझे मेरे शेरा से अलग करने आये हो वो मेरा शेरा है, मेरा, मैं उसे भूख से तड़कते हुए नहीं देख सकता इसलिए मैं चाह रहा हूँ वापस गाओं में इनसान को लेने ताकि मैं शेरा का पेट भर सकूँ भूख अपने मा बाबा की एक नहीं सुनता और गाओं में भाग जाता है पर वहाँ गाओं के सभी लोगों ने एक तांत्रिक को बुला रखा था गाओं में कदम रखते ही भूख दर्द से जोर जोर से चिलाने लगता है क्योंकि तांत्रिक उसे अपनी शक्तियों से देख लेता है तांत्रिक भूख के उपर भभूख फेक देता है भबूत फेंकते ही गाउं के सभी लोगों को भूत दिखाई देने लगता है भूत दर्द से और जोर-जोर से चिलाने लगता है उसकी चीक सुनते ही शेरा उसके पास भागा आता है जब गाउं वाले शेरा को भूत से लिप्टे हुए देखते हैं तो हैरान हो जाते हैं तभी शेरा भूत को बचाने के लिए तांत्रिक पर हमला करता है उसे सिंग मार कर नीचे गिरा देता है और आसपास खड़े लोगों पर भी हमला करने लगता है तभी वाँ फिर से उसके माबाबा की आत्मा आ जाती है ये सुनते ही भूत रोने लगता है उसे अपने के पर बहुत पच्टावा होता है भूत शेरा को अपने पास बुलाता है और पास में पड़ी कुलहारी से उसकी गरदन धर से अलग कर देता है उसके बाद जगन सबसे माफी मांगते हुए गायब हो जाता है